Hello friends, welcome back to our YouTube channel. Welcome back with another video. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जी रेसिपी और बहुत ही मज़ेदार और मेरी बहुत ही फेवरेट है। आज की रेसिपी है जी aloo methi और आज की जो क्वालिटी है वो ये है कि आज aloo methi मैं desi ghee में बनाने वाली हूँ। सो इसका जो टेस्ट था, था aloo methi का वो नेक्स्ट लेवल टेस्ट है। तो आपको भी लाजमी ट्राई करनी चाहिए क्योंकि आम ऑयल में तो हम बनाते हैं लेकिन desi ghee में जब aloo methi बनती है तो एक तो जो उसकी कड़वाहट है वो ख़त्म हो जाती है और उसका जो टेस्ट इन्हेंस होता है। आजकल तो वैसे भी सर्दी शुरू हो गई है और सर्दी में जैसे मिक्स सब्ज़ी बना रहे हैं या aloo methi बना रहे हैं तो उसके साथ रोटी के ऊपर desi ghee लगा के खाने का अपना ही मज़ा है। सो स्टार्ट करते हैं जी आज की रेसिपी। आज की रेसिपी के लिए जो इंग्रेडिएंट्स मुझे चाहिए उनमें शामिल है दो अदद प्याज बारीक कटे हुए और दो से तीन हरी मिर्चें और दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक बड़ा टमाटर। लहसुन अदरक और टमाटर को मैंने ग्राइंड कर लिया है और स्पाइसेस जो इसमें जाएंगे वो है वन टीस्पून हल्दी powder, one teaspoon chilli powder, one teaspoon coriander powder यानी धनिया पाउडर और नमक हस्ब ज़रूरत आपने इसमें डाल देना। और अब aloo methi में ये सबसे अहम इंग्रेडिएंट है, ये है क्रीम। दो टेबल स्पून आपने भर के इसमें क्रीम डाल लेनी है। अगर आपके पास घर की क्रीम अवेलेबल है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं या अगर आपके पास पैक की है तो वो यूज़ कर सकते हैं। और मेथी लिया है मैंने डेढ़ किलो। स्टार्ट करते हैं जी आज की रेसिपी। सबसे पहले हमने desi ghee लिया है। desi ghee ले लेना है हमने हाफ़ कप और उसके बाद मैंने उसमें प्याज ऐड कर दिए हैं और प्याज डाल के आपने इसको ब्राउन कर लेना है। जितनी देर में प्याज ब्राउन हो रहा है इतनी देर में जी मेथी काट लेते हैं। aloo methi बनाने का जो सबसे डिफ़िकल्ट पार्ट है वो उसमें ये मेथी बनाना शामिल है। सो देख सकते हैं आप इस तरह से आपने पत्ते उतार लेने हैं और उसके बाद इसको बारीक बारीक काट लेना है। इसी तरह से तरीके से आपने सारी मेथी काट लेनी है और उसके बाद काट कर इसको अच्छे तरीके से वॉश करना है। मेथी में बहुत सारी किरक होती है तो इसीलिए इसको अच्छे से वॉश करना बहुत ज़रूरी है। तो मेथी को आप तकरीबन चार से पाँच पानी अच्छे तरीके से धोएं ताकि इसकी सारी किरक निकल जाए और किरक मुंह में ना आए, क्योंकि अगर किरक मुंह में आएगी तो aloo methi का सारा टेस्ट ख़राब हो जाता है। अब देख सकते हैं आप प्याज ब्राउन हो चुका है। तो अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और जो टमाटर का पेस्ट मैंने ग्राइंड किया था वो ऐड कर दूंगी। पेस्ट डालकर प्याज़ों के साथ इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और अब आप इसमें स्पाइसेस ऐड कर दें। मसाले में स्पाइसेस ऐड करके आप इसे अच्छे तरीके से भून लें और स्पाइसेस के साथ ही आप इसमें हरी मिर्चें भी ऐड कर दें और हरी मिर्चों के साथ और स्पाइसेस के साथ इसकी अच्छी तरीके से भुनाई कर लें यहाँ तक कि ऑयल सेपरेट हो जाए। ऑयल के सेपरेट होने के साथ ही आप इसमें वॉश्ड मेथी डाल दें। मेथी डालकर इसको मसाले के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लें।
अब मेथी में दो टेबलस्पून भर के आपने क्रीम ऐड कर देनी है। अगर आपके पास घर की दूध की निकली हुई मलाई है तो भी आप इसमें वो भी ऐड कर सकते हैं, या आपके पास अगर टेट्रा पैक क्रीम है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास ये टेट्रा पैक की क्रीम थी तो मैंने वो दो चम्मच इसमें डाल दी है। अब आप इस स्टेज पे मेथी को पाँच से दस मिनट के लिए ढक दें ताकि हमारी मेथी गल जाए और उसके बाद इतनी देर में हम आलू काट लेंगे। अब आप तकरीबन 10 मिनट के बाद ढक्कन खोलें तो आप देख सकते हैं कि हमारी मेथी कितनी अच्छे तरीके से भुन चुकी है और इसमें ऑयल भी सेपरेट हो गया है। तो इस स्टेज में आपने इसमें आलू डालने हैं और आलू डाल के भी इसे अच्छे तरीके से भून लेना है। भुनाई खाने का सबसे अहम पार्ट है। अगर आप भुनाई अच्छी कर लेंगे तो आपका खाना हमेशा ही मज़े का बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जी आलू के साथ मैंने इसे भून लिया है और उसके बाद अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तकरीबन हाफ़ कप ऑफ वाटर मैंने इसमें ऐड किया है, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना, बस थोड़ा सा पानी जिसमें जी हमारे आलू गल जाएं। और उसके बाद मैं इसे प्लेट दे दूँगी। आलू डाल कर आपने चूल्हे को थोड़ा हल्का कर देना है और बस साथ साथ देखते रहें कि हमारे आलू गल गए हैं कि नहीं। जब आपको लगे कि हमारे आलू गल गए हैं तो आपने इसको तेज़ चूल्हा करके पानी को ड्राई कर लेना है और ऑयल को सेपरेट होने तक इसे भून लेना है। आप देख सकते हैं aloo methi के में से ऑयल सेपरेट हो चुका है और अब ये बिल्कुल तैयार है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के लिए इतना ही। होपफुली आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.